दोस्तों आज की वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं कि कैसे हम INR देकर lovely Inu बाई कर सकते हैं। मींस के हमारे इंडियन रुपीज़ से हम lovely Inu कैसे बाई कर सकते हैं। और बहुत से लोग ऐसे भी हैं जो कि बहुत कम इन्वेस्ट करना चाहते हैं, मान लीजिए चार सौ पाँच सौ रुपये या दो सौ रुपये तीन सौ रुपये इन्वेस्ट करना चाहते हैं। लेकिन दोस्तों प्रॉब्लम कहाँ पर आती है, ट्रस्ट वॉलेट में बी एन बी ट्रांसफ़र करने में, ठीक है, यू एस डी टी ट्रांसफ़र करने में वहाँ पर बहुत ज़्यादा यानी मिनिमम फोर्टीन यू एस डी टी आप वहाँ पर ट्रांसफ़र कर सकते हैं। और बी एन बी की बात तो अलग है दोस्तों, और उसके बाद जो फीस लगती है वो अलग है। किसी एक्सचेंज पर बाई करने जाएं दोस्तों तो वहाँ पर दिक्कत आती है INR डिपॉजिट करने की। और आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि कैसे हम INR को डिपॉजिट करके lovely Inu बाई कर सकते हैं हॉटबिट ऐप के ऊपर, और भी अगर किसी ऐप के ऊपर आप चाहें तो वो कर सकते हैं, मेथड सेम रहेगा, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर हूँ मैं वज़ीरएक्स के ऊपर, और आपको कैसे इसमें डिपॉजिट करना है INR मैं आपको एक बार बता देता हूँ। मैं ऑलरेडी INR यहाँ पे डिपॉजिट कर चुका हूँ। और आपने क्या करना है, फंड सेक्शन में जाना है, जो फंड है दोस्तों वहाँ पर ओपन करना है, और INR आप यहाँ पे ऊपर देख रहे हैं इसको ओपन करना है। और INR में आपको डिपॉजिट करने हैं, यानी कि इसमें पैसे डालने हैं, तो हम डिपॉजिट को ओपन करेंगे। उसके बाद दोस्तों हमने क्या करना है, सो, उसके बाद दोस्तों तीन ऑप्शन खुल के आपके सामने आ रहे हैं। आप नेट बैंकिंग यूज़ कर सकते हैं, या दोस्तों इंस्टेंट डिपॉजिट के लिए वॉलेट ट्रांसफ़र कर सकते हैं, और वज़ीरएक्स में दोस्तों पी टू पी भी यूज़ कर सकते हैं। अभी हाल ही में ये मेथड इन्होंने दिया है, और मैं बीस वाला जो मेथड है ये यूज़ करने वाला हूँ मोबीक्विक वॉलेट से। और इसको हम ओपन करेंगे, और यहाँ पर आप अमाउंट डाल डाल सकते हैं दोस्तों five hundred, two hundred, three hundred, जितना भी मिनिमम आप चाहें, ठीक है। और फाइव हंड्रेड मैं यहाँ पर डाल देता हूँ और कंटिन्यू करते हैं उसके बाद दोस्तों। और उसके बाद आप यहाँ पे आप किसी बहुत से लोग यहाँ पे कंफ्यूज हो जाते हैं कि हमें यहाँ पे कोई ऑप्शन दिखाई नहीं पड़ता है। आपको क्या करना है, वॉलेट को ओपन करना है दोस्तों, ठीक है। यहाँ पे मोबीक्विक एक ही वॉलेट यूज़ कर सकते हैं, वो ऑलरेडी बाय डिफ़ॉल्ट सिलेक्टेड है। और उसके बाद हम करेंगे मेक पेमेंट। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे कार्ड आप ऐड कर सकते हैं, मेरे ऑलरेडी दो कार्ड यहाँ पे एडेड हैं। और यहाँ से मैं अगर आप कार्ड को यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे, मान लीजिए मैं अपना पहला कार्ड सेलेक्ट करता हूं और यहां पर आपने सीवीवी डालना है और पे नाउ करना है। और उसके बाद दोस्तों आपको ये एक ओटीपी भेजेगा, वो ओटीपी आपने यहाँ पे फिल करना है और उसके बाद आपका जो डिपॉजिट है वो सक्सेसफुल हो जाएगा। और दोस्तों उसके बाद आपके INR सेक्शन में यहाँ पर जो आपके रुपीज़ हैं वो डिपॉजिट हो जाएंगे, यहाँ पे अपडेट हो जाएंगे, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों आपने क्या करना है, ये जो आपके INR हैं इनसे आपने क्या करना है, टीआरएक्स को बाई करना है, ठीक है। यूएसडीटी बाई नहीं करना है, क्योंकि अगर यूएसडीटी हम बाई करेंगे तो उसको ट्रांसफ़र करने में बहुत ज़्यादा मतलब फीस लग जाती है, ठीक है। और जो ट्रॉन है दोस्तों इसमें फ़ीस बहुत कम लगती है, यानी कि फाइव ट्रॉन हमें मात्र देने पड़ते हैं। तो हम यहाँ पे टीआरएक्स और INR का पेयर ओपन करेंगे, जो ऊपर वाला है यूएसडीटी नहीं करना है, INR का ओपन करना है।
और इसको ओपन करेंगे दोस्तों, और यहाँ पर हमने क्या करना है, बाई करने हैं ये जो टी आर एक्स हैं, और यहाँ पर मैक्सिमम करेंगे तो आपके आ जाएंगे। मैं यहाँ पे फाइव हंड्रेड रुपीज़ के टी आर एक्स बाई करना चाहता हूँ, ठीक है। Sixty five T R X हमें यहाँ पे मिलेंगे और बाई कर देता हूँ मैं यहाँ पे, स्लाइड ऑर्डर प्लेस्ड, ठीक है। और आपके जो टी आर एक्स हैं दोस्तों यहाँ पर आ जाएंगे, ठीक है। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं आपके टी आर एक्स यहाँ पे डिपॉजिट हो चुके हैं। और उसके बाद दोस्तों हमें क्या करना है, आप डायरेक्ट ट्रस्ट वॉलेट में भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं और यहाँ ट्रस्ट वॉलेट से आप सीधा उसमें हॉटबिट में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो हमें यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, एक बार जाकर हम ट्रस्ट वॉलेट से अपना एड्रेस लाते हैं। और दोस्तों यहाँ पर हैं हम ट्रस्ट वॉलेट में, और यहाँ पर आपको क्या करना है, ट्रॉन वाले जो एसेट को ओपन करना है और हमें यहाँ पर सेंड को चूज़ नहीं करना है, हमें यहाँ पे रिसीव को चूज़ करना है और इस एड्रेस को कॉपी करना है हमें, ठीक है। इसको कॉपी करने के बाद हम फिर जाएंगे वज़ीर एक्स में, और दोस्तों फिर से वज़ीर एक्स में आ चुके हैं। फंड सेक्शन को ओपन करना है और ट्रॉन को जब ओपन करेंगे और यहाँ पे हमने क्या करना है, इस बार विड्रॉल करना है, क्योंकि हमें यहाँ से जो ट्रॉन है वो निकाल कर ट्रस्ट वॉलेट में लेकर जाने हैं, इसलिए हम विड्रॉल को प्रेस करेंगे और यहाँ पर अपना जो एड्रेस हम कॉपी करके लाए थे ट्रस्ट वॉलेट से उसको पेस्ट करेंगे और विड्रॉल ऑल कर सकते हैं, या आप कम चाहें तो कम भी कर सकते हैं। और आप यहाँ पे देख सकते हैं मात्र पाँच जो ट्रॉन है वो फीस लग रही है और आठ रुपये के नियर अबाउट जो ट्रॉन है अभी मात्र फोर्टी रुपीज़। और वहाँ पर दोस्तों यूएसडीटी अगर आप ट्रांसफ़र करेंगे तो ज़्यादा पैसे लगते हैं और अगर आप बीएनबी करेंगे ट्रांसफ़र तो और भी ज़्यादा लगते हैं दोस्तों, ठीक है। तो हम यहाँ पे एक रिमार्क डाल देते हैं, मान टी आर एक्स ही डाल देते हैं, टी आर एक्स, और प्रोसीड करेंगे। स्लाइड कंफर्म, ओटीपी आएगा दोस्तों और वो ओटीपी हमने फिल करना है, लेता हूँ और यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं। उसके बाद दोस्तों ऑथेंटिकेट, एक ईमेल आपको भेजा गया है, उस ईमेल को जाकर अप्रूव करना है हमने। दोस्तों हम ईमेल को ओपन करते हैं और यहाँ पर confirm your withdrawal request of sixty five point eight Tron और यहाँ पर हम इसको अप्रूव कर देंगे। दोस्तों आप देख सकते हैं कि जो ट्रस्ट वॉलेट में ट्रॉन का विड्रॉल है वो हमने सक्सेसफुली। सो दोस्तों आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं कि ट्रस्ट वॉलेट में हमारे जो ट्रॉन है वो अपडेट हो चुके हैं। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे सिक्सटी ट्रॉन हमारे आ चुके हैं और अभी इन ट्रॉन को हमने ट्रांसफ़र करना है हॉटबिट के अंदर। तो दोस्तों जब आप हॉटबिट को ओपन करेंगे तो आपके सामने ये सेक्शन खुल के आएगा और आपको जाना है फंड में और विड्रॉल या डिपॉजिट, इनमें दो में से एक चुनना है। हमें यहाँ पे डिपॉजिट करना है तो हम ओपन करेंगे डिपॉजिट को और यहाँ पर ट्रॉन को ओपन करेंगे दोस्तों और यहाँ पर हमें चूज़ करना है टी आर सी ट्वेंटी वाला एड्रेस, कॉपी करेंगे और हम जाएंगे फिर से ट्रस्ट वॉलेट में।
और दोस्तों ट्रस्ट वॉलेट में हमें ओपन करना है, हमें ट्रॉन को, टी आर एक्स को। ट्रॉन को ओपन करने के बाद हमें यहाँ से विड्रॉल करना है, तो हम यहाँ पर करेंगे सेंड वाले बटन पर प्रेस, और सेंड वाले बटन पे प्रेस करके हम कर देंगे यहाँ पे जो एड्रेस हम कॉपी करके लाए हैं पेस्ट। और पेस्ट करने के बाद एक बार आप मैच ज़रूर कर लीजिए कि आपका एड्रेस सेम है। और मैच हम कैसे करते हैं, स्टार्टिंग वाले जो दो डिजिट हैं उनको देख लीजिए, टी वाई और एक्स are, और हम एक बार वहाँ पे जाते हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं टी वाई और एक्स are, ठीक है। ये एड्रेस है, एड्रेस हमारा बिल्कुल ठीक है, और यहाँ पर हम मैक्स कर देंगे। उसके बाद हम कर देंगे कंटिन्यू। और दोस्तों आप लोग देख सकते हैं कि अभी जो हमारी ट्रांजैक्शन है वो पेंडिंग में है और ये सेंड में कन्वर्ट हो चुकी है, ठीक है। तो अभी हम जाकर अपने हॉटबिट में चेक कर सकते हैं कि हमारे जो ट्रॉन है वो वहाँ पे पहुँचे हैं या नहीं। और यहाँ पर आपके ट्रॉन थोड़ी देर में अपडेट हो जाएंगे। और आप लोग देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर जो आपके ट्रॉन है वो डिपॉजिट हो चुके हैं, अपडेट हो चुके हैं। और यहाँ पर अभी हमें क्या करना है, फिर मार्केट में जाना है और यहाँ से हमें क्या करना है, जो टी आर एक्स है इनको करना है सेल यू एस डी टी के पेयर में, इसको हम सेल कर देंगे और हंड्रेड परसेंट कर दीजिएगा, ठीक है। उसके बाद सेल टी आर एक्स, ठीक है। उसके बाद कंफर्म, कंफर्म करने के बाद आप लोग फंड में जाकर चेक कर सकते हैं, ये थोड़ी देर में अपडेट हो जाएंगे। थोड़ा सो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं हॉटबिट में फंड्स के सेक्शन में मेरे पास यू एस डी टी है वो अपडेट हो चुके हैं फाइव यू एस डी टी, ठीक है। यही आपको मैंने प्राइस बताया था उस वक्त की अगर सिक्सटी ट्रॉन हम सेल करते हैं तो फाइव यू एस डी टी आपको नीचे दिखा रहा था। तो मेन चीज़ अभी दोस्तों यही थी जो मैंने अब तक आपको बताई है कि कैसे हम INR को अपने जो हॉटबिट में ला सकते हैं, ठीक है। तो सारा प्रोसेस अगर आपको एक बार नहीं पता चला है तो दोबारा हम वीडियो को देख सकते हैं। और उसके आगे दोस्तों बहुत ही ईजी है, मैं फिर भी एक बार आपको बता देता हूँ। आपको मार्केट में जाना है और यहाँ पर lovely Inu को ओपन करना है और बाई करना है। हंड्रेड परसेंट अगर आप यू एस डी टी करेंगे तो आप lovely Inu आपके अकाउंट में आ जाएंगे, बाई lovely Inu करना है, ठीक है। सो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है, इंटरेस्टिंग लगी है, थोड़ी लंबी ज़रूर हुई है लेकिन दोस्तों वीडियो जेन्युइन है, तरीका जेन्युइन है, मेथड जेन्युइन है। सो दोस्तों एक बार फिर से कहना चाहूँगा कि चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, bell icon को प्रेस कर दीजिए। Thank you so much.